नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Python में बिल्ट इन एरर्स के बारे में। बेसिकली जब आप कोई स्टेटमेंट या प्रोग्राम बनाते हैं तो इस केस में अगर आपने इनअप्रोप्रिएट तरीके से किसी सिंटैक्स को लिखा है या स्टेटमेंट को लिखा है तो उस टाइम पे आपको एरर देखने को मिलती है। तो आइए जानते हैं कौन-कौन सी एरर्स हैं और वो कब रेज होती हैं और उन्हें आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हो। सो लेट्स स्टार्ट. और सबसे पहले हम बात करते हैं सिंटैक्स एरर के बारे में। सिंटैक्स एरर, इसके नाम से पता चल रहा है कि अगर आपने किसी मेथड या किसी अन्य स्टेटमेंट को लिखा है और उसमें आपने जो उसका एक तरीका होता है उस तरीके से आपने उसको फॉलो नहीं किया है तो इस केस में सिंटैक्स एरर देखने को मिलती है। लाइक like, मुझे हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है तो मैंने यहाँ पर लिखा प्रिंट और ब्रैकेट के अंदर double quotes and that is hello world, और ब्रैकेट को मैंने यहाँ से क्लोज किया और इंटर की हिट किया तो आप देखेंगे यहाँ पर आ चुका है हेलो वर्ल्ड। इसका मतलब ये है कि हमने बिल्कुल प्रॉपर तरीके से यहाँ पर अपना स्टेटमेंट लिखा है। बट अगर इसी में मैं कोई मिस्टेक कर देता हूँ, लाइक मैंने यहाँ पर क्या किया, इस ब्रैकेट को क्लोज नहीं किया, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी क्या एरर। चूँकि हम लोग यहाँ पर इंटरप्रेटर पे काम कर रहे हैं यानी कि इंटरैक्टिव मोड में, तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम सही से आपको शो नहीं करेगी। इसको कॉपी करता हूँ, जाता हूँ फाइल पे, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, कंट्रोल एस, और इसका नाम रख देता हूँ एरर डॉट पी वाई। ठीक है, मैंने यहाँ पे पेस्ट किया और इसको मैं रन करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर आ चुका है भाई सिंटैक्स एरर, क्योंकि आपने करली, आपने राउंड ब्रैकेट को क्लोज नहीं किया है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर डुअल कोट्स स्टार्ट तो कर दिया बट एंड नहीं किया, तो इस केस में भी यहाँ पर आपको सिंटैक्स एरर देखने को मिलेगी। आप देखें यहाँ पर, यहाँ पर बोल रहा है unterminated string literal detected at line one, क्योंकि आपने यहाँ पर डुअल कोट्स नहीं लगाया है। तो ये आप लोगों का था सिंटैक्स एरर। इसके बाद में जो अगली एरर है दैट इज़ टाइप एरर, जो कि काफ़ी बार आपसे मुलाकात इसकी होगी जब आप कोई प्रोग्राम क्रिएट करोगे। तो जो टाइप एरर है ये तब आती है जब आप कोई ऑपरेशन या फंक्शन पे ऐसे ऑब्जेक्ट को अप्लाई करते हैं जो जिसका टाइप इनअप्रोप्रिएट है। मीन्स जो टाइप में उस मेथड को आप इम्प्लीमेंट करते हो वो आप यूज़ नहीं कर रहे हैं। लाइक like मैंने यहाँ पर लिखा मैं यहाँ पे कर देता हूँ कि भाई एक स्ट्रिंग टाइप का कोई नंबर है लाइक फाइव और इसमें मैंने ऐड किया नाइन, तो आप पाओ यहाँ, अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो एक तो स्ट्रिंग है और एक इंटीजर है। तो क्या स्ट्रिंग में इंटीजर को ऐड किया जा सकता है? तो आप बोलोगे नहीं। इट मीन्स कि यहाँ पर आपको एरर देखने को मिलेगी, दैट इज़ टाइप एरर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो आपने मेथड या जो आप ऑपरेशन किया था वो एक इनअप्रोप्रिएट टाइप पर था। अगर दोनों एक जैसे होते तो यहाँ पर ये मेथड इम्प्लीमेंट हो पाता। आई थिंक आपको टाइप एरर समझ में आ गया होगा। इसके बाद में जो नेक्स्ट है that is value error. Value error आपको कब आती है? जब कोई फंक्शन में आपने आर्गुमेंट पास करना है और वो आर्गुमेंट एक इनअप्रोप्रिएट टाइप का है। फॉर एग्जांपल आपने कोई फंक्शन क्रिएट किया जिसमें आप यूजर से एज ले रहे थे जो कि इंटीजर टाइप में है, बट बंदे ने क्या कर दिया, स्ट्रिंग टाइप में डाल दिया, तो इस केस में आपको वैल्यू एरर देखने को मिलेगी। जैसा कि आपने टाइप कन्वर्जन में सीखा होगा कि जब भी हमें किसी एक टाइप की वैल्यू को दूसरी टाइप की वैल्यू में कन्वर्ट करना होता है तो उसे हम टाइप कन्वर्जन बोलते हैं। लाइक मान लीजिए मेरे पास कोई वेरिएबल ए है और इसमें एक स्ट्रिंग टाइप का कोई नाम है सत्यम। अगर मैं इस स्ट्रिंग को नंबर में कन्वर्ट करूं तो क्या ऐसा पॉसिबल है? तो आप बोलोगे नहीं। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ लाइक इंट, मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया इंट में, तो आप यहाँ पर देखोगे एरर आएगी, दैट इज़ वैल्यू एरर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमने लिटरल पास किया है वो एक अप्रोप्रिएट है, यानी कि गलत है, क्योंकि यहाँ पर कंटेंट स्ट्रिंग में है और हम उसे इंटीजर में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। हाँ, अगर यहाँ पर कोई नंबर लिखा होता, लाइक हमने कर दिया वन टू थ्री, तो अब ये इस पर प्रॉपर तरीके से टास्क परफॉर्म कर पाएगा। इट मीन्स कि यहाँ पर कोई एरर नहीं आएगी। आई थिंक आपको वैल्यू एरर के बारे में समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है जो कि है NameError, और इससे भी मुलाकात आपकी कई बार होगी। NameError इट मीन्स कि आपने कोई वेरिएबल या कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं किया है लेकिन उसको आप एक्सेस कर रहे हो, तो इस केस में NameError देखने को मिलती है। लाइक मैंने यहाँ पर लिखा प्रिंट, मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया जिसका नाम ए है और यहाँ पर एक वैल्यू है दैट इज़ वन टू थ्री। मैंने लिखा प्रिंट करिए, आप क्या प्रिंट करना है, आ, आप प्रिंट कर दीजिए फॉर एग्जांपल एज की वैल्यू।
कीबोर्ड फिर से हैंग करने लगा, हाँ ठीक। तो मैंने यहाँ पर लिखा है एज। तो अगर आप यहाँ पर देखें कि हमने यहाँ पर एज की वैल्यू को प्रिंट करने की कोशिश की है, लेकिन एज नाम का वेरिएबल यहाँ पर अवेलेबल ही नहीं है, अवेलेबल नहीं है। जबकि इसको मैंने रन किया तो रन करने पे आप पाओगे यहाँ पर जो एरर है वो आ चुकी है, दैट इज़ NameError. क्यों? क्योंकि जो एज नाम का वेरिएबल है ये डिफाइंड नहीं है। आई थिंक आपको NameError समझ में आ गया होगा। अगर आपने अभी तक ओ लेवल या फिर ए लेवल का पेड बैच ज्वाइन नहीं किया है तो सिंपली आप आइए एग्ज़ाम जिला डॉट कॉम पे। यहाँ पे आने के बाद मिल जाएगा सेक्शन स्टोर का, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पर क्लिक करके आप कोर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो हमने आपके साथ में syntax, type, value in errors के बारे में बात की है। एंड इसके बाद एक एरर है that is zero division error. तो जो ये एरर है ये तब आती है जब आप किसी इंटीजर या किसी फ्लोट नंबर में जीरो से डिवाइड करते हो। लाइक मैंने यहाँ पर लिखा 520 डिवाइड बाई ज़ीरो, तो इस केस में यहाँ पर जो एरर आने वाली है that is zero division error, क्योंकि किसी भी नंबर में आप जीरो से डिवाइड करोगे Python में तो जीरो डिवीज़न एरर कहलाएगी, मीन्स आपने जीरो से डिवाइड किया है, ठीक है। तो इस केस में ऐसी एरर आती है। अगला जो आने वाला है error that is ImportError. तो फॉर एग्जांपल आपने कोई मॉड्यूल इंपोर्ट किया और उस मॉड्यूल से आप उस ऑब्जेक्ट को, उस प्रॉपर्टी को इंपोर्ट कर रहे हो जो कि उस मॉड्यूल में है ही नहीं। लाइए मैं आपको देता हूँ real example. Like for example ये कोई घर है, ठीक है, घर को आप मान लीजिए मॉड्यूल, और इस घर में चार बंदे हैं। पहला है गोलू, दूसरा है मोलू, तीसरा मान लेता हूँ चंपू और चौथा है पप्पू। तो ये मॉड्यूल फॉर एग्जांपल ये घर है जिसमें चार लोग हैं। इसी प्रकार से आप मान लीजिए कि ये मॉड्यूल है, इसमें मान लीजिए चार मेंबर्स हैं। आपने एक मॉड्यूल इंपोर्ट किया, फॉर एग्जांपल इसका नाम है आ, राधा, ठीक, ये क्या है राधा, घर का नाम क्या है राधा। तो हमने यहाँ पर लिखा for example from Radha import Changu, Changu मैं कहता हूँ चमन, चमन। तो इस केस में आप देखें जो मॉड्यूल है, मॉड्यूल तो अवेलेबल है, लेकिन जो प्रॉपर्टी आप इंप्लीमेंट कर रहे हो दैट इज चमन, चमन इस मॉड्यूल में अवेलेबल ही नहीं है। तो इस केस में जो एरर आती है दैट इज ImportError. लाइए मैं आपको Python से एग्जांपल देता हूँ। मैंने लिखा फ्रॉम ओ एस ओ, मैंने लिखा फ्रॉम ओ एस। ओ एस क्या है सर? तो ओ एस एक मॉड्यूल है जिसमें डिफरेंट टाइप के वेरिएबल, क्लासेस और ऑब्जेक्ट अवेलेबल हैं। तो फ्रॉम ओ एस इंपोर्ट, इंपोर्ट मैंने कर लिया get current working directly directory C W, ठीक, सी डब्ल्यू। अगर इसको मैं करता हूँ रन तो यहाँ पर आएगी एरर कि भाई जो आप प्रॉपर्टी इंपोर्ट कर रहे हो वो प्रॉपर्टी अवेलेबल ही नहीं है। देखिए आप यहाँ पर लिख के आ चुका है ImportError. हाँ, अगर मैं यहाँ पे कर दूँ एक प्रॉपर जो कि इस मॉड्यूल में अवेलेबल है, लाइक हमने कर दिया डी, यानी कि गेट करंट वर्किंग डायरेक्टरी, तो इस केस में यहाँ पर कोई एरर नहीं आएगी क्योंकि जिस प्रॉपर्टी को हम इंपोर्ट करना चाह रहे हैं वो उस मॉड्यूल में अवेलेबल है। I think आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि ImportError कब आती है और उसको आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हो। अगला जो यहाँ पर आने वाला है error, that is module not found error. Means कहने का ये है कि आपने किसी ऐसे मॉड्यूल को इंपोर्ट किया है जो कि आपके सिस्टम में अवेलेबल नहीं है, तो इस केस में जो एरर आएगी that is module not found error. ध्यान दीजिएगा, ImportError तब आती है जब मॉड्यूल तो है लेकिन मॉड्यूल के अंदर वो प्रॉपर्टी अवेलेबल नहीं है, तो आपको मिलेगी ImportError. लेकिन अगर मॉड्यूल ही एग्जिस्ट नहीं करता है आपके कंप्यूटर में तो इस केस में आएगी मॉड्यूल नॉट फाउंड एरर। तो फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर कोई ऐसा मॉड्यूल इंपोर्ट किया जो हमारे कंप्यूटर में अवेलेबल नहीं है या फिर वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है। लाइक हमने लिखा कि भाई सत्यम नाम का मॉड्यूल इंपोर्ट करिए। चूँकि सत्यम नाम का इंपोर्ट हमारे सत्यम नाम का मॉड्यूल मेरे कंप्यूटर में अवेलेबल नहीं है, तो इस केस में यहाँ पर आएगा मॉड्यूल नॉट फाउंड एरर, जिसका नाम सत्यम हो। तो आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी। इसके बाद हम लोग चलते हैं सीक्वेंस डेटा टाइप में, दैट इज लिस्ट। हमारे पास कोई लिस्ट है और आपको बताना है कि लिस्ट के आइटम को हम किस ब्रैकेट के अंदर रखते हैं और इसका इंडेक्स किससे शुरू होता है। देखते हैं कौन-कौन राइट आंसर कमेंट करता है। तो हमने लिखा लिस्ट और मैं यहाँ पर कुछ आइटम लिखता हूँ लाइक 12, 75, 8, 7। अच्छा, आपको बता दें कि जो लिस्ट के आइटम्स हैं वो इंडेक्स 0 से शुरू होते हैं। इट मीन्स कि जो लिस्ट का पहला आइटम है उसका इंडेक्स 0 होगा, 75 का 1, थर्ड एलिमेंट का 2, फोर्थ एलिमेंट का 3। फॉर एग्जांपल मैंने आपसे बोला कि आप 75 को प्रिंट करें तो आप लिखोगे लिस्ट का नाम हमारे केस में क्या है, लिस्ट, स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पर इंडेक्स पास करना होगा। चूँकि हमें 75 प्रिंट करना है और 75 का इंडेक्स 1 है तो हमने यहाँ पर पास कर दिया 1 और आपके सामने आंसर आ जाएगा 75। लेकिन मैंने यहाँ पर एक रॉन्ग इंडेक्स पास कर दिया। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो जो इंडेक्स है वो थर्ड तक है, बट हमने यहाँ पर फोर्थ इंडेक्स के कंटेंट को एक्सेस करना चाहा तो यहाँ पर आ जाएगा IndexError. क्यों? क्योंकि जिस इंडेक्स के बेसिस पे आप वैल्यू को वैल्यू को एक्सेस करना चाहते हो वो इंडेक्स अवेलेबल ही नहीं है पर्टिकुलर लिस्ट में। तो आप देखें यहाँ पर फोर्थ इंडेक्स नहीं है तो यहाँ पर IndexError आएगी। लाइए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पर प्रिंट किया, लिस्ट का नाम क्या है, लिस्ट, और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हमने पास किया 1, तो इस केस में आंसर क्या आएगा, तो आप बोलोगे सर 75 आएगा। क्या आएगा? 75 आएगा। 1 मिनट, 75 आएगा, ठीक है। बट इस बार हमने जो इंडेक्स है उसको इंक्रीज कर दिया, वो इंडेक्स पास किया जो कि इस लिस्ट में अवेलेबल ही नहीं है। लाइक मैंने पास कर दिया 6, तो यहाँ पर आ जाएगा IndexError कि भाई जो आपने इंडेक्स दिया है ना वो आउट ऑफ रेंज है। I think IndexError के बारे में आपको जानकारी हो गई होगी, आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगला आता है डिक्शनरी। फॉर एग्जाम्पल हमने कोई डिक्शनरी क्रिएट की, नाम उसका डिक है और डिक्शनरी के आइटम को हम करली ब्रेसेस के अंदर रखते हैं। मैंने यहाँ पर एक क्रिएट किया की दैट इज़ 1 और इसकी वैल्यू मैंने कर दिया 1, ठीक है। इसी प्रकार से मैं बनाता हूँ एक अन्य की दैट इज़ 2 और इसकी वैल्यू मैंने कर दी 20, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर लिखना चाहूँ डिक डिक और मैंने पास किया 2, तो इस केस में जो 2 नाम की की है इसके करस्पॉन्डेंस जो वैल्यू है दैट इज़ 20 वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। आप देखें तो यहाँ पर आ चुका है 20। अच्छा, यहाँ पर एक एरर आ रही है। अच्छा हाँ, ओहो, मैंने यहाँ पर नहीं लगाया है क्या कॉलन, ये मिस्टेक हो गई है, है ना। ओके, तो यहाँ पर आ चुका है 20, बट मैंने इस बार यहाँ पर ऐसी की पास कर दी जो कि पर्टिकुलर डिक्शनरी में एग्जिस्ट ही नहीं करती है। फॉर एग्जांपल मैंने पास कर दिया 5, तो इस नाम की की इस डिक्शनरी में नहीं है, तो यहाँ पर जो एरर आएगी that is called KeyError, यहाँ पर आ चुका है की एरर। ओके, तो आपको इसके बारे में जानकारी हो गई है। एक और एरर है दैट इज़ IndexError. तो इंडेंटेशन एरर का मतलब ये है कि आपने प्रॉपर तरीके से स्पेस नहीं दिया है। लाइक हमने यहाँ पर लिखा इफ़ एज इक्वल 18, ठीक है, और मैं इसके पहले एज की वैल्यू को डिक्लेयर कर देता हूँ लाइक 19। मैंने कहा कि अगर एज की वैल्यू 18 है तो आपको प्रिंट करना है you can vote, you can vote. Save करिए और इसको मैंने रन किया तो यहाँ पर आ चुका है expected and indented block after if statement on line number 2। हालांकि यहाँ पर भी सिंटैक्स एरर को ही डिनोट कर रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि जब भी आप कोई इनप्रॉपर तरीके से स्पेस या फिर टैब्स देते हो किसी भी स्टेटमेंट के पहले, तो इस केस में जो एरर आती है that is called indentation error. मैं यहाँ पर जनरेट करने की कोशिश करता हूँ, हालांकि इसमें कोई अभी एरर नहीं है और यहाँ पर कुछ भी प्रिंट नहीं होगा। मैं इसकी एक कॉपी क्रिएट करता हूँ और इस बार मैं स्पेस में गड़बड़ी कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ पर आने की पूरी संभावना है इंडेंटेशन एरर। तो यहाँ पर देखें अभी भी ये सिंटैक्स एरर दे रहा है जो कि इंडेंटेशन लेवल की है। तो कहने का मतलब ये है कि जब भी आप कोई इनअप्रोप्रिएट स्पेस देते हो तो उस केस में इंडेंटेशन एरर आ जाती है। जैसा कि आप यहाँ पर देखें तो चूंकि जो इफ़ है उसकी बॉडी यहाँ से शुरू हो रही है और आपने इसमें अनएक्सपेक्टेड तरीके से स्पेस दिया है, ना तो ये प्रोग्राम का पार्ट है और ना ही ये इफ़ का पार्ट है, तो इस केस में यहाँ पर जो एरर आएगी that is indentation error. I think आपको समझ में आया होगा कि एरर्स क्या होती हैं, किस प्रकार से जनरेट होती हैं और उन्हें आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू।